सो हेलो मेरे भाई लोग, welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. अब जैसा कि तुम सब थंबनेल और टाइटल देख करके यहाँ पर आए हो, आज हम बात करने वाले हैं ओडा के SBS Volume 101 के बारे में। अब देखो, जिसको एसबीएस के बारे में नहीं पता, जाके मेरा ये वाला वीडियो देखो, मैं कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। साथ ही साथ बस इतना जान लो, अभी शॉर्ट में बता देता हूं, ये Eiichiro Oda का क्यू एन ए है। तो यार जो एसबीएस का पहला सवाल ओडा से पूछा गया फैन के द्वारा कि फ्रैंकी जब बूढ़ा हो जाएगा तो वो कैसा दिखेगा, तो ओडा ने उसे ये बना करके दिया। पहले आता है 50 साल वाला फ्रैंकी, ये वाला, उसके बाद आता है 70 साल वाला फ्रैंकी, ये वाला, और हाँ साथ में ये दो चीजें भी बना करके दी। वैसे अगर तुम कमेंट बॉक्स में ये पूछने वाले हो कि एसबीएस को हम लोग कहां पर जाकर के रीड कर सकते हैं, तो library of O'Hara नाम की वेबसाइट है, उस वेबसाइट में तुमको एसबीएस के वॉल्यूम्स इंग्लिश में मिल जाएंगे, पर सारे वॉल्यूम्स वहां पर नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुमको जो है उस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हाँ तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक फैन ने ओडा से यामाटो के बारे में पूछा, आई I mean mean उसके कानाबू का नाम क्या है, तो ओडा ने बताया ताकेरो। इसके बाद उन्हें नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, हाल ही में बहुत सारे यूट्यूबर्स ने one piece के बारे में बात करना शुरू किया है, बट क्या आप उनमें से किसी चैनल को देखते हैं? ओडा ने जवाब दिया, मैंने बहुतों के वीडियोस देखे हैं, उन्होंने किसी का नेम तो नहीं बताया, बट वो हैरान है कि वो कितना ज्यादा नॉलेजेबल है, खासकर जब बात आती है थ्योरीज की। वो ये बताने के काबिल है कि आगे स्टोरी किस हिसाब से बढ़ेगी, लेकिन मुझे उन्हें देखना बंद करना पड़ा क्योंकि बहुत टाइप के लोग one piece रीड करते हैं और ऐसा मांगा लिखना जो हर किसी के टाइप को सूट करे, मुझे उन्हें देखना बंद करना पड़ा, मैं उन्हें देख नहीं सकता। बाय the way उनका भी खुद का यूट्यूब चैनल है नाकामा ट्यूब नाम का, तो चेकआउट करना मत भूलना। वैसे मैं ओडा के चैनल का लिंक भी तुमको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जाओ जाकर के उनका भी चैनल चेकआउट करो। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फैन ने पूछा अगर किलर का स्माइल डेविल फ्रूट सक्सेसफुल हो जाता तो वो कैसे दिखता, तो ओडा ने ये बना के दिया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ओडा से ये पूछा गया कि सो एंड सो बोलने वाला समुराई क्या जोरो का बाप है, जहां पे ओडा ने जवाब दिया था नहीं, ये जोरो का बाप नहीं है। बट उन्होंने हमें ये भी रिवील किया daimyo of Ringo, Shimotsuki Ushimaru, daimyo of Kibi, Fugetsu Omusubi, daimyo of Udon, Uzoku Tempura. Next question, एक फैन ने पूछा रेड हेयर पायरेट्स के कुछ क्रूमेट्स के नेम हमें पहले से पता है, जैसे लकी रू, बैन बैकमैन, यासोप एंड रॉकस्टार, क्या आप कुछ और क्रूमेट्स के नेम बता सकते हैं? यहाँ पर ओडा ने यह भी रिवील कर दिया रेड हेयर पायरेट्स अभी बहुत बड़ी टीम बन चुकी है, जो मेंबर्स समिट वॉर के टाइम पे वहां पर थे वो सभी लूफी को जानते हैं। यहाँ पर ओडा ने नेम भी बताया उन सभी का, Shanks, Ben Beckman, Lucky Roux, Yasopp, Lime Juice, Bonk Punch, Monster, Building, Snake हॉनगन, हाउलिंग गैब और रॉकस्टार। यहाँ ओडा ने एक और बात बताया, रॉकस्टार में भी स्ट्रांग है बट उसके पास ऑफिसर का टाइटल नहीं है। अब library of O'Hara में इतना कुछ ही हमें SBS 101 के बारे में बताया गया है, बट और भी चीजें रिवील हुई थी, जैसे काइडो और यामाटो का डेविल फ्रूट किस प्रकार का दिखता है, ये सारी चीजें तुमको मैं स्क्रीन में दिखा देता हूँ। ये सारी चीजें भी ओडा ने SBS Volume 101 में बताई। खैर जो कुछ भी हो, ये था मेरा आज का वीडियो SBS Volume 101 के बारे में। अब तुम्हारा क्या मानना है तुम लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। हाँ मालूम है ज्यादा कुछ था नहीं, पर बहुत सारी चीजें यार रिवील हुई। प्लस अगर तुमको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक मारना मत भूलना, साथ ही साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दो, और हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।